हाई फ्रेंग्स मैं आम सूरिया है और आप देखरें क्रिकेट वर्सेस बॉलिवूड आज मैं बात करूंगा इंडिया वर्सेस इंग्लेंड के फोर्थ टेस्ट मैच के बारे में इस मैच में कुछ ऐसा यूनिक हुआ है जिस जो सूचकर आप बहुत जादा खुश है और कही ना कहीं इनकी अगर देखा जाए तो एक बहुत अच्छा केरियर ग्राफ रहा है व्राट कोली का ऐजे वंडे कैप्टन तो अच्छे चलते ही है अब टेस्ट कैप्टन भी बहुत जादा फेमस हो चुके व्राट कोली इसी साल उन्होंने दो डबल सेंचुरीज लगाए थी और तीसी डबल सेंचुरीज इंगलाइन के मैच में वह लगा चुके है 192 का स्टैंड बितक फिलाल है और बहुत बढ़िया चल रहे हैं उनके साथ जो बैटिंग कर रहे हैं वह भी 92 रन पर बने हुए है और कहीं ना कहीं इंडिया का जो ओवर्स हो गया है मतल हो गया है उसके बाद ऐसा लगा था कि इंडिया शायद गर्दिशों में इंडिया के सितार हो जाए लेकिन कहीं ना कहीं वन मैन आजबी के जिससे विराट कोली डटे है उनके साथ डटे है जो बहुत अच्छी बैटिंग करें 92 रन पर मैं यहीं चाहता हूं कि हम सब यहीं रन हो चुका है हमारी इंडियन टीम का कुछ करीबन 597 या कुछ उस तरह का रन है बहुत बढ़िया रन स्कॉल चालू है और इंडिया मतलब इतना दो समझ लिए चौथा दिन है और आने वाले वक्त में यानिक दो इनिंग्स में मतलब यह भी हो सकता है कि शायद विराट क बनाए और और अलग सा रिकॉर्ड करें विराट कॉली ने 51 मैचेस में करेवन करेवन चार हजार से उपर का रन स्कॉर किया है तो विराट कॉली बैस्ट में हो चुकिया मुंबई की तो और बहुत जादा पांगल हो चुकि है खुश हो गई एक्साइट हो गई है कि नहीं विराट को लेकि इस कारणाम के वाज़े से मुझे जब बताएगा चले करता के लिए बाइबाइब